अब्रिवन आज जो हम लोग को पढ़ना है आपको तो पता ही हम लोग कहा पढ़ रहे हैं क्या सीचे पढ़ रहे हैं जो सबसे महत्तपूर्ण है जो हमारे जो आपके लिए है वो सबसे ज्यादा है अगर सीटेट के लिए सीटेट के लिए एंसेटी की इविए सिकर्टाबे जो आपके लिए दिवेस्ट है इसी सीरीज को हम लोग पढ़ रहे थे आपके साथ पढ़ रहे थे मेरा उद्देश यह है कि आप अगर मेरी सारी क्लसेज अटेंड कर लेंगे तो अपने अपने यह देख पाएंगे यह आ जा रहे हैं सभी कोश्चेन उसमें मैच कर रहे हैं इसका मतलब यह है कि कहीं ने कहीं यह नोट्स आपके लिए बहतर है इसी सिल्स्रेम मैं आपके लिए शुरू के आओं में उमीद करता हूं कि आपको मेरी वीडियो बहतर लगते होंगी तो आप इसे लाइक शेर जरू इसकी किताबों से इस सारे मैटको निकालना फिर आप तक पुचाना उसे इसमें इंक्रोड करना इसमें जोड़ना यह सबसे बड़ी बात होती है इस नोट को अगरा प्रणा पर पैयर कर लेंगे तो मेरी यह गैरंटी है इस टैटर और स्य टेट के लिए आपको अनकहीं से नहीं पढ़ना पड़ेगा क्योंकि आप इसको जब साल्व कर लेंगे पूरा किसी एयर का पेपर आफ्रॉल करेंगे आप लेगा इसलिए महातपूर यह रखता है अभी भी आपके पास समय प्रेश्ट दीजिए मेरे साज जोड के मैं आपके साथ रोंगा अगर दोनों लोग सब्सक्राइब करेंगे तो पैड़ा हम सकारात्मग होगा इसी के साथ आपको बैस्टा प्लक शुरू करते हैं हम लोग अपनी कहानी जिस कहानी के लिए आप समसे जुड़े हुए है यह सारी चीजे हम लोगों ने पढ़ लिया और एक बार आप रिविजन भी कर लिजेग सब्सक्राइब करते हैं कि आपको सारी चीजे जो मैं बता रहा हूं वह बहतर तरीके से समझ में आ रहे होगी तो इसी प्रक्रम में हम लोग आगे बढ़ते हैं कि प्रक्राइब करते हैं और उम्हेद करते हैं कि आप भी हमारे साथ जोड़ कर पढ़ेंगे तो शुरू करते हैं यहां से यह लोग ने देखा तो मेट्रो रेल पढ़ा शॉरी तर लिया जाए मेट्रो रेलवे मेट्रो की शुरुवात सबसे पहले कलकटा में हुई थी अब रेलवे की जोन की संक्या 17 पहले 16 तो कलकाता रेलवे ऐसा है जिसका अलग से अपना जोन है फिर आते हैं पचीद इसंबर 2002 को दिली मेट्रो की सुरुवात की गई भारत के प्रमकंतराश्टी पत्तानियों बंदा रखा है यह देखे मातपूर्ण है प्रश्ण का मेरा तात परी हो था जो प्रश्ण आपकी परिच्छाव में कई परिच्छाव में पूछे जाते हैं जहांसे प्रश पाखा मॉंबाई मारमागाव कोवा न्यू मैंगलोर करनाट कोची केरल तुतिकोरीन तमिलाडु सब्सक्राइब तच्छन इस्सा है तुमिलाडु पिसाका पट्नम आंध्रप्रदेश पारादीब औरीशा हल्दिया कोलकाता अल्दिया कोलकाता बस ठिक यह आपका हो गया इसे अपत्यार करते लिए नोट डाउन भी करते रहिएगा क्योंकि यह नोट सापको पीडियो फार्वने मिल जाएंगे और मिले भी होंगे नहीं मिलोंगे तीला निपीदर के श्राबले लिशेगा आगे आतने हैं बात में छे राष्टी जलमार गहें जिन के संक्या है छ इलावा से अल्दिया गंगा नदीपे विहाल ही बना अपने देखा होगा मोदी जी ने उसका उद्गाटन किया था धुब्री से सदिया ब्रहुपत्र नदी कॉलंब से कुट्टाइम पूरम केरेल एक काडी नणा पुदूचरी तलचर से परादीव लकिमपूर से भंगा बाराग नदीपे अश्रम में ठीक देखिया एक दो तीन चार पांच और ये च्छे ये च्छे से हैं जो भारत के चाराश्टी जलमार्ग हैं छोखेना आपने देख लिया इलावाद से अल्दिया गंगा नदी दोब्रेज सदिया रंपत्र नदी कॉलंब से समस्था रागेर अब कमिंट करके बताते हो चलिएगा बाते सबसे लंबी नौगनी नहर मंगीम नहर ठीक सबसे वड़ी कितिम नहर स्वेज नहर के लिए बहुत सारे जिले पाई जाती है इन्हें क्या कहते हैं जिलो को लाइगून कहते हैं कौन से जिल हुए लाइगून ठीक केरल को लोग वलम नामक छोटी नाव का प्रियोग करते हैं और फेरी से यात्रा करते हैं ठीक भारत में वायू परिवहन का प्रारम 1911 में हुगा था जब इलहाबास से नैनी के बीच बीमान डाग सेवा की शुरुआत हुई ठीक भारत में वायू परिवहन का राष्टी करण 1935 में किया गया इन्धरा गांधी हवाय यद्डा कहां पर दिल्ली याद रखेगा चत्पती सिवाज अंतराष्टी हवाय यद्डा मौंबाई सुभाशी चन्द बोस अंतरहस्टीव एड़ा कोलकाता मेना कामबम अंतरहस्टीव एड़ा चननाई राजु कंद अंतरहस्टीव एड़ा हैदराबाद अमोसिव एड़ा लक्नौ राजाश्ची वायड़ा अम्रिशार न overcome शेरी वायड़ा कोच्ची बढ़ा पानी हवायद्डा सिलांग लोपिय गोपिनात बार दोलोई गोहाटी वासकोडिगामा हवायद्डा गोवा गोवा यांते लेगा वासकोडिगामा हवायद्डा गोवा कोच्ची मत लगा देगा सबसे पहले कोच्ची आया था वासकोडिगामा तो कोच्ची लगा द सबसे पहले कंपन पैदा होता है यहां पर सबसे पहले कंपन पैदा केंद्र कहते हैं जहां सबसे पहले कंप अधी केंद्र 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 है से शिर पिख्तिवी है क reduce और तो उचीए होगी जिए सबसे बहुत है यहां पर स्सक्राइबatar है कि जरा अपर इक कई उसे आफ excess के इसे इसे सिंटा आ यह ऊपका फोकस आधी के दिखते हैं अब आगे देखते हैं कि रियक्टर पैमाना इसकेल पर देखिए कि रियक्टर इसकेल अलग होता है इस दिखते हैं इस यंदर में जिरो से नौध तक अंक लिखे होते हैं परतिक अंग का मतलब है एक से दूसरे से दस गुणा है क्या होता है दस गुणा थी ब्र होता है यहाता है प्रतिस से दस गुणा होता है अगर पूछेगा अगर पूचेगा तेयज परती पुचिया तो आप लगएगा रेक्टर केल यह कि आजाता है और आगे आते हैं पर 2 या उससे कम होता है इसे कोई पुरुबाह नहीं पड़ता और आप एक बात जांते रहेगा बुकाम हार मीनेट हार सेगंड आता रहता है आपस हमें पता नहीं चल पाता है कुं नहीं पता चला पाता उसको हमनों कि इतना ज्यादता जेसे अदो चू पॉइंट पॉइंट से उपर ओता तो अतिदिक बिनास कारी होता है प्रतेख का इस्फरिय में बड़ा होता है बिनाशकारी बुकम्प होता है हमें ग्यादत होना चाहिए कि बुकम का अध्यन Sismology क्यालाता है मैंने फ़हले बताया बुकम्प्रेकी या बुकम्पित तरंगों का अध्यन किसे सित्मों ग्रocy क्यालाता है ठेक ये बतulates तरह से इससे पता चलता रहता है तो इसी तरह होता है तो इसी तरह होता है ठिक कॉंसेट के लिए रहा तक अफिर मैं ने बता है बुकम बिज्ञान के अंदर कहा जाता है जाता है जाला मुखी पिधिवी की सतह पर खुला चिद्र होता है क्या होता है खुला छिद्र होता है जिसमें पिघला हुआ पदार्थ मैगमा बाहर निकलता है इसे तब खुला छिद्र होता है जिसमें पिघला हुआ पदार्थ मैगमा बाहर निकलता है इसे तब खुला छिद्र होता है जिसमें पिघला हुआ पदार्थ मैगमा के रुप मे नहीं होता है तो अफें हम उमीर करते हैं कि इसका जवाब चरूर देंगे कि मैगम अवावा में क्या अंतर होता है को समस्या कि ओर छुख में साफ फर्तिद्र जॉख गर देखा जाया तो तीन प्रकार के होते हैं सबसे जालमी कि इसे हम सक्रि जालम की कहते हैं जागरीद शान सुसोप तो साथ साथ जो एक बार अगर लावा को उद्धार हो जाए तेकं लावा क्या होता अच्छा बताई रेते हैं आपको जब जैसे यह कर च्छुवी च्छीभी चेल क मेंगमा नेपी तब जाता हो इसे पत इतन लगों जैसे उनी में नगमा नितिकित रहता है जाधा फिरेसा जाता है लुञ रहता है है कि इसक्री जैल मुखी कि इस यह में तो तब नकलता रहता हैं इंप जुबाट निकलता रहता है इसलिए सक्रीज वालम की कहते हैं फिर आगे आते हैं यह यह स्ट्रंबोली इटली कोटा पक्सी कस महादूइप में आप सबसे ज्यादा पुछा रहता है भात का जो शक्री ज्वाला मुखी बहुत समय से फटे नहीं पर उसके फटने की समभाव नहीं जाता है जाता है फिर अचानक से फिर निकल लगता है फिर बंद हो जाता है दस से बीस वर्ट से चारीस पचास वर्ट सोथ दोसो वर्ट ये कभी लंबा समय वह सकता है आने ऐसा वर्ट सच करने के बाद दोबार होद्गार होनी के सम्मावना कभी भी हो सकती है यह होती है आई से प्रकार के तो स्पत जाला मुखी कहते हैं भिने अट्रा इस्ट्रमॉटी इलिए हैं में क्या कहा जाता है विश्यु विएस इटली फ्यूजीय आमा कि मैं जांदेजीगा का मांदेज्छक का मतलब एक बार उद्गार होता है लावा को सुवर्ष्टों के लिए सामत हो जाता है फिर उसकी जो नली क्योंकि कि आपके लिसीटर के इतने ही महत्रपून है फूजियामा जापांग क्राकातोवा इंडोनेशिया क्राकातोवा के लंबी गान नहीं है इस बार जो में विस्फोर्ट हुआ था कापी ती ब्रिगती से आवाज हुए थी आपने सुनाओंगा 2004 में हमारे शुनामी आई आपको जान गया आच्चर होगा तो उसके सामने छोड़ा सा निकला हुए मेडागासकर तो उसका असर मेडागासकर तो हुआ था तो यह समझे जालमकी की भुकंब की यह ताकत होती है जालमकी की ठीक यह सभी सुसप्त जालमकी है फिरम देख लेते हैं विसुवे सेटली कि इन्हें वह हैं सांदो जालमकी भी कहते हैं मिरे मतलब क्या हूँ ता ऐसे जलमकी लोगार ही यह जब्रशकी की तरहाते हैं ख़िक देखते हैं किली मंजारो एका है में किन झारो में पोपा मियाँळो में में कितिन्सें का है म्यामार एक चिमवा राजों इकवाडृर COP देखने बहुत प्रश्चित दाओर esimerk its सुसुप्त है जिसे हम कहते है कोटा प्राक्सी यह काटा निए कोटा प्राइट करने में मिश्रू होगा होगा यह कोटा प्राइट से पूर्प सकते हैं आपको कुरा-पुरा मदद करेंगे और मेरा उत्डेश ले था कि में आपको बताना व्रकम बता दिए अचिक जिए काम करता है शोलमकी क्या व्यूंदक को कैसे होती है इस सभी को में बता दिया आप भी कुछ पूछना हो तो पूछ ले वरना हम हमर आगे बढ़ते अचे गर रहले और यह आपके जालमकी कुछ कि शुरू कि आज है चलिए कि देखिए यह हम बना रहे है जो अलम की कि अब सारे कॉंसरेट समझ में आ जाएंगे क्या में क्या बना रहा हूं कि अध्य मुद्य पर नुग दित्या हम लोगों ने क्या पड़ा है उच्छी जुपाज हम लोग समझने का भी ब्राश करते हैं जब से पर देखते हैं यह दिख रहे हैं यह जो अलम की ये जव एंग जौणा मू की शंकुंद्य औरthy में मैंगमा को इस नली से ऊपर आ रहा है। जोलम की नली कहते हैं जहां से जोलमकी विश्पोर्ट होता है। क्या कहते हैं इस छेत्र को क्रेटर यह वीवर कहते है जहां से जोलमकी का लावा का देख रहे ह। इदहार देखर नहीं ढारा इधर ब्हार रार इसटर डालकी को कॉसा तरफुत होासे ने पढ़ा से पुछ लेता ह्याओ कि लिदॅन पार बंग्राव से जवाब देता रहेये लवा, फिर लवा गोती है, बंदों जाती है। कुछ दिनों के बाद क्षूना होती है, फ्रस प्रिसर पढता है, और उपनी फिर ख़ल जाती है, फिर लवा गोत्गार होने लगता है, यह दो वर्स, चार वर, दस वर्स, बीस सो दो सौभर, यह कई साल कई हजार वर्स, कभी सबस्यादा निकलता है तो दूल कण निकलता है फिर जलवा से निकलते हैं फिर उसके बाद क्या निकलता है मैगमा शबстранताव दोफ्की सब्सकुल mentre दुन सब्सक्राइं दिनद्वण होता है मत्राय chosen काथी क्या देकी मचाती है कि गौड़ी जाती है तो यहां पर जिल बनता है इसे बीवर क्याते है एक बड़े बड़ा हो जाता है क्रेटर होता है जिने हम गोसला क्याते है आगे बड़ा जे अगर आपको इस सब्सक्राइब समझ में आगे होंगे तो इनी के जमने से आगने श्यल का निर्माड़ी बनता है आगने श्यल बनता है ठीक कोई समस्या किसी को कोई समस्या नहीं है ने चलिए आगे आते हैं प्रसांद मासागर के तर्टी श्यत्र में जॉलांव के मिसा फटते रहते हैं इसलिए श्यत्र को अगनी वले करें लिंगा फैर के नाम से जाना जाता है अगनी वले का जाता है मतलब इस सबसे जाना फिक प्रसांद मासागर पेटे दोस्त हो रही है इसी वजर से वहाँ पर प्रसांद मासागर अगनी वले करते हैं या रिंगा फैर के अश्यलिया में एक भी जॉलांव के नहीं याद रखेंगा अश्यलिया महादुविप में जैसे निम्नदाब बढ़ता है जैसे लोग प्रेसर बढ़ता है वैसे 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 अमाज चात्रव उच्छ गतिक वायों की परते को नली की रूप में घुमना शुरू कर देते हैं इसी सितिका कहते हैं चक्रवात को लोग समझ लेते हैं यह कापी महत्वपूर्ण है और आपके किसी भी अगर पर्यावन घर आपके सेल्वास में है कोई परिच्छा दे रहा है कि मेरा नौर से मेरी वैडियो लेक्षर आपके लिए पूरी तरह से रामबाले का काम करेगा और हमें थोड़ी सी मेनत करें थोड़ा असा मेनत आप देखें सफलता तक चर्यर आपके यह इस तरह से है कि आपके यहां बीच में होता है लो प्रेश्य यहां को होता है हाइप प्रेश्य ठीक धावा में से किधर से किधर जाती है आब अब वह उड़ता है उसरा कुण्डली गूर्पने कारी घुमना शुरू कर देती हैं इसलिक क्या कहते है चक्रवात कि आथ यह बीच में और से अंदर की की तरह रिवेश कर रही है क्योंकि यहाब है मिलिबार में किन Old अधो में आते हैं किसे उर्यमीर में हैं किसे ओपने सामते हैं हम कि इसे कहात saw कं आब देखते हैं इनकी वहसे संर लगबग 10 Amerika बारुसी क capsule on बंगाली खाडी की तोफान को हम चक्रवात को चाहिते हैं कि Sun क्रीविम करिवें सागर में तुफान उसे हैं किसके नम से नम से हरीकेन के नम से बंगाले खाड़ी में उसे चक्रवाद क्याते हैं करिवें सागर तुफान में हरीकेन के नम से जानते हैं करिवें कहा है अंटर्टीमा सागर में उत्री मेरीका की बात करें तो वहां से वह तैफ्वूड क्येते हैं मेसिको के खाड़ी में टार्नेडव करबियन में ऐए घरीकैन का ये चोफी का चिल कुछ सब्सक्र。 मां टाइफुन कियाते हैं ऐस घौ के लिए आख्या रहते हैं ऐसे चांते हैं इसक विभिन नाम आंध्यां कि a जालता रहता है ठीक बार आप को सब्सक्राइब काउंड़े तफान को ताइफून क्या कई तफाण करते हैं यहां तक कोई चीज आपको समण में नाई हो तो पूसकते हैं चक्रवाद से संबंधित ताकि मैं आपको बताऊं और आपकी मैं मदद कर सकते हैं कोई दिख्कत तरित बिजली एक विसाल असतर की विद्दु चिंगारी देखें बादल कर अगर बिजली के साथ कड़कती है तो उसे कहते हैं भोगोल की वासा में तरित जंजावट क्या करते हैं तरित जंजावट के नाम से जाना जाता है प्राकिति संतुनम को बनाया राकने के लिए प्रिथिवी के 33 % भाग पातने में देखिए प्राकिति संतुनम अगर बदाने के लिए मैदानी चेत्रों में 33 % और पहारी चेत्रों में 66 % 1 होना चाहिए लेकिन भारत में समस्त भूमी का मात्र 23 % वना चाहिए मात्र कितना 23 % हिस्सा वना चाहिए पताई तुर समस्त आने ने आगे बढ़े हैं फिर हम आगे आते हैं मुश्नकडवन्दी सदावाहर वन ये भूमद रेखा के पास पाया जाते हैं अब इसटावाहर क्यों करते हैं सदावाहर वन के नाम से की यह पूरे वर्ष अधिक वर्षा होती है अधिक वर्षा होती है कि होती है कि ब्रद्दिन यहापे दो बज़े से लेके चावे तक ब्रद्दिन वर्षा गंगोर वाश्रा होती है इसलिए इसे हम क्या कहते हैं सदावारवन कहते हैं इसलिए से क्या कहते हैं सदावारवन कहते हैं थिक इनमन के मुख्य ब्रिच यह इंप्टेंट आपके लिए याद करते हैं कि जो मैं बता रहा हूं आपके लिए मात्पोन बता रहा हूं इंप्टेंट ही बता रहा हूं जो आपके CTT सुपर CT के लिए गर्हाम्तान कि तरह काम करेगा महगणी पावनूस रोजबूठ बास सिनकौना रबड आधिन वनों में पैया जाते हैं इनकौंड जैसा बिसाल जीओ इस्षी वन में पैया जाते हैं इसका में भी ख्याल रखना चाहिए इसका वहमें क्या किन ओैंड ना होंक लगना चुजी कि एनाकॉंडा जैसे आप विसाल जियो इसनी वन में पाया जाते हैं इसका अगाल में ख्यांले स्विवड़ी में और फिरम महा लुलिक्ला जाते हैं अब आते हैं उसकर बंद्धि पढफाती वन-ईन्य मांसुनी वन भ रहानी भी आप लोगों को बता देते हैं चलिए योगी हमारी पित्वी तो फिक हो गया हमारा अगर हम देखें तो पता चलता है मैं कि इसके 10 डिगरी उपर 10 डिगरी नीचे 5 डिगरी उपर 5 डिगरी नीचे इन चेत्र में देख लेजे आपको रिफान कर देखें कि यह ऐएसे च्चेत्र है यह क्या है ऐसे च्चेत्र से यह देखें वाहर से क्यानते हैं क्छों सदाそうそう रवाण के नाम से क्यों जानते हैं यह सबसे बड़ा लूंजिक सब नोजीच है यहां पर दिखें दो बज़े से चावे तक प्रदिन घंगोर वर्सा होती है तो करी यहां का महल या मन्शून कैसा होगा आप एक महीने की वारिश में देखते हैं जी जनतू नहीं नहीं तरह के पेड़ नहीं तरह के अभी ठिड़ा भी देख लिए जब हमारे वर्सात होती ह प्रदिन दो बज़े से लेके चावे तक घंगोर वर्सा होती है और यहां पर दलदली छेत्र होगा जब डेली वर्सा हो घंग और दециक छेतता दलदली हो जाता है आप अगया आथ को कि दोष्ब ज이는 करता करतें इस फेले क्राण कर्दा करते पहले यह उपर फिर वह उपर फिर उपर इस तरह से रागाता है प्रश्वादन में होती रहती है इस प्रिस्वरदा होंे कि वज़े से परस्वर्दा होने की वज़े से इन सभी वपनेक्व होता है मैं यह सदावाहर यह काफि लंबे-e नमबे लंबे होते हैं इसमें तक से ही आवनूस रोजि भूत आपने नाम चूना होगा उससे ईसमें जांवर भी गोषने से डरता है अब भारत में भी अ कुछिस्सा आपका आ जाता है वेहरम्ह थोड़ा सा दिख्या है घरहम्हें तो थोड़ा सा यान मिल्मुनादू कhando निपते होग फिर निकुबार निकुबार घर करते हो घ्रत कि इंडानेसिया जावाच अन्था एल्बि से करने का प्रिष्वे मतलब हैं कि अपने प्रयाश कीजिएगा इस सती को शेर करने का मतलब है आपने प्रेट करके आप हमारी वीडियो देख पा रहा है तो यह प्रेश करेगा कि आपके साथ जोड़ना चाहता है लेना चाहता आप उसका प्रेखम पर सकते हैं कि आप जानते हैं कि दुरगेश के हाँ सबसे बड़ी मेरी रिखार्ड है कि मैं सीटेट कोई फ्यल नहीं मुशन जादा मिलता इसले जादा मिलता है गाटियां जो नधी वह इसी जंगल में से गुजरती है जो अनापोंडा ज्यादा मिलता है ब्राजील के जंगल महीं मिलता है थिक स्मझ्वा गया अगर आप कहें तो आगे हम लोग बने इसको नोट करते चलेगा समस्ते चलिए इस तरह में आपको डिफाइन करता होगा ठीक है तो फिर देखते हैं हम लोग आगे इस वन में जानवर है मघटक आया यहां प्रहते हैं बोग उसे कडवंधी परपाथी फट इसके थोड़ा सुपर पाते हैं है फ़डपाथी हो जाते क्योंकि वहां पर मांसुनी जरवाई होती है वर्शन मांसूं कमसार होती है इसलिए सावर में एक बार ही होता है क्या करते हैं अपने पत्य गिरा देते हैं इसलिए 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 भारत की उत्तरी आश्ट्रेलिया और मद अफ्रिका में पाया जाते हैं इस ब्रिच इस वन के ब्रिच शुष्क मौसम से अपने रच्छा करने के लिए अपनी पत्य गिरा देते हैं इसलिए इन्हें पणपाती वन कहते हैं पणपाती वन कहते हैं फिर आगे आते हैं इस वं के जानवर हांति सेयर बाग गोल्डन लंग्यूर आ दी हैं शीक इन की मुक्षुन क्हश्जा पत्यगर इंगरते हैं इसलिए इने क्या पेयल की जनवर हो आटी शेर बाग गोल्डेन लंगूर आदी हैं इस वन के जो मुख ब्रिच वो महत्त कुण है यह ब्रिच क्या हमारे आई मिलते हैं तो जो आपके आमने इंडिया में जो ब्रिच मिलते हैं जाद तरह मुमन मैदानी चत्रों में उनी ब्रिच के नामा पचाने से पता सकते शाल साप लग रहे हैं तो बदाये हैं आपको समस्या का नुज्यात करते हुए आपके साथ चलें सदावार वन ये वन दच्छिण पूर अमेरिका दच्छिण पूर अमेरिका दच्छिण ब्राजिल में पाये जाते हैं इन वनों के मुख ब्रिच बांस चीड़ और युक्य ले प्रमुक है अब देखे हमने क्या दिखा सितोस कड़ी वन जहां भी ठंडा को यह वन दच्छिण पूर अमेरिका दच्छिण चीन और दच्छिण ब्राजील में पाये जाते हैं इन वनों के मुक्रुप से बास चील्ड यूकिलिप्टस प्रमुक है सितोस पडवाधि वन यह उत्तरपूर अमेरिका वंग्र मैं से जब शयदा रहते हैंर अच्छा यूक्यों करते हैं और दचाहकर यंख रहेगा च्छिण चैनक दच्छिण चिली और पश्चमी यूरोप के तटी चित्रों में पाया जाता है आ हुँए बस एक प्रकारगोरैं स्यादन नहीं होँए दो ध одно फिर 10 थो च्रेट य को पाढ़ सकते हैं ठीक मैदानी छत्र के लग प्रक्ति के लथ है और और उसम्मूं कुराचय को बढ़ा करें है और काफी अच्छा भी लगा क्या सबसे महातुपों टॉपिक था जिस टॉपिक मैंने आपको व्याठ्था की उम्मीद करते हैं कि आपको समझे भी आ रहा होगा तो सभी प्रकार की बन को हमने समझा दिया इस प्रकार को मन कैसे कैसे मिलेंगे यहां पर उसकडवन्दी है उसकडवन्दी दो है सदावर है पढ़ा पाती है फिर आते है शितोश गरवन्दी पढ़ा पाती है शितोश खरवन्दी सदाबार एंग आगे देख लेते हैं सल्पढ़ादी क्या है वैं यह गुथी राम जी इसके बाद कुछ भी नहीं बचता सारी चीजिए मैंने प्ढ सब्सक्राइब करेंगे ठीक है कि रमनी क्या देखा सितोस पड़पाती वन ये वन उत्तरपूर अमेरिका चीन न्यूजिलेंड चिली पश्ची मिरोप तटी शित्र में पाई जाती है आगे आगे देखा इस वन की प्रिच भी देखे पड़पाती है तो अपने पड़पाती सब्सक्राइब कर आएं तो प्रिच आपको पढ़ाते हैं अपने पर्यावरण कि आएस तक रिकार्ड है कि जिन्होंने मेरा पर्यावरण पढ़ाए वह हाल में तीस में ठाइस करकर आएं परिच्छा में आपको पढ़ार देखा अब कभी परिच्छा में आप इसका लाभ देंगे क्यों पर्फियर का पेपर स्रॉलक पर्ण करेंगे कि मेरे नोट्स रखेंगे तो आपको खुद लगेगा अरे सर आपने तो सारा ही पड़ा दिया है कुछ बचाई नहीं है तो मैंने पूरा एक बार कोर्स में लगवाग मेरा 18-16 गंटे आपको कोर्स रसा होगा इस 16 गंटे मैंने अपने पूरा कवर कर दिये पूरा एंट्रिय फिजमेंट और मोनाल जैसे पच्ची और हिडर लोमडी बेड़ी आधी जानवर भी पाया जाते हैं अच्छे छोटा से बात हम लोग पूछन दाना है अपसे अपने बहुस सारे जीगेटरों को पढ़ा है और लोग मुझसे वहतर पढ़ाते हैं नो डाउट गी क्या असा लगता है कि क्या मैं उसे डिफरेंट कुछ हूं अलग या मैं कुछ असे अलग बनाता हूं अब आगे अतने हम लोग फिजमेंट और मोनाल जैसे पच्ची हिरान लोमडी बेड़ी आधी जानवर पाया जाते हैं फिर आगे बढ़ते हम लोग भूमत सागरी वन अलग से बन अधिया यह वनस्पति यूरोप अफ्रिका असीय महमत सागर बीचे से अब को बता दें है कि अधिक यह इस तरह से अफ्रिका महादूरी पाच्षेतर है उपर से आपका एसिया महादूरी जो है यह नियूमक महादूरी आफिक यह महादूरी च्छट करता है यह भूमत सागर वाले च्छत्रों में पाए जाते हैं कि यह च्छेत्र निवू, फ़ल संत्रा जयत्वुण अनजीर क:" काफी पुश्यद्र है। इस च्हेत्र को विशेश फ़लुद्यान कहते हैं। ुश्यत्र का क्या क्यते हैं। विशेश फ़लुद्यान कहते हैं। संकोधारी वन केल 15 यह पाळी चित्र में पाए संकोधारी वन इन्हें टाहदा कहाएगा मत पाया जाए लूसा करे मोंस्ट इन पॉठ को रेकिज़ ढालन केलेगा संकोधारी याद रखेगा पाल्य केले इस वन के ब्रिच नरम होते हैं तफ ऐसे बनाने काम आते हैं याद रखेगा यह जो संकौतारी वा खोते हैं पहल सित्रों स्टे काभ सिरुना बरहबारी होगे पता क्यों होगी पेड़ के तर्य अपने अप फट जाएंगे इसलिए बहुत मुलायम होती है अगबारी कागा जो कागज के लिए हां से आती है हों कि जाड़िया यह वन रेगिस्तान और महाधीपों में पाएंगे अधफ ए तरह कि रागए देखते हैं कि इस छत्र में बभुल कीकर क्रैक्टस और कध्यूर छासे वहल याद रखे इस च्छित्र में बभुल कीकर क्रैक्टस को क्वाइया जी कोटीली ज़ाडियां यह रिखिस्तान महादीपों में पया जाते हैं अव 닉 अगर रिखिस्तानी प्रिच्छ की है का खरबस सिस्ता हो छता निटेट हो वी कि प्रिच्णी पहले बाद जड़े लंबी होंगी जड़ क्यों लंबी होंगी जल की तलास पर उसकी जड़े काफी गहराई तक जाती है और पत्ते होंगे नहीं कर होंगे तो छोटे होंगे ताकि वात्पो सर्जन कम से कम होने पाए लोरोफिल की मात्रा वात्पो साजल ओपने के लिए जैसे नाक फनी क्राक्टस देख लिजेगा खजूर बबूल होते पत्ते छोटे होते होते जुझ में काटे होती है ठीक इच्छेत्र में बबूल की करक्टस दिया है खजूर जैसे बन पाया जाते हैं साब इच्छू भी यहां पाया जाते हैं भारत में वाइल्ड लाइफ एक्ट अनुस्व भात्तर पायत गया गया है थिक कोई समस्वात इबारा पूछ लेंगे तब हम और आगे बढ़ेंगे कि मेरा उत्रिष्ट क्या है आपको समझाते हुए आगे बाइना मैं बहतर पढ़ाता हूं ये बात तब तक होगा जब तक आप बहतर करकर नहीं आएंगे तो उम्मीद करते हैं कि आप बहतर करें तब हम आगे बढ़ पाएंगे और यह बस एक दू वीडियो बात पूरा प वाहां के ब्रिच कैसे होने चाहिए अगर हमायत नीम के तरफ रेच होंगे तो क्या होगा ऐसे ब्रिच होगे यह बर्फ गिरेगी वजन पड़ेगा यह तो तने में क्या होगा जो रिश्य होते हैं जब बर्फ टमप्रेचर डाउन होगा तो तने अपने आप फट ठीक अब कोई समस्य हो बताएं अब अगला प्रश्ण हो रहा है कि छित्र में हिंपात है बरवारी ज्यादा होती है इसकी दो कारण है पहला हम अगर हम दोनों गुलार्दों में साड़े तीस की उपर साड़े तीस की रीचे जाते है उसी चेत्र में उसके दो कारण हम उच श्रिया का है दुछ्ण फृका महादवीब का दुछ्ण में अगर्ण दुरो के साड़ में इस च्चित्र में आईसे वन पाया जाते यह तो खापी उचाई पर हो जाते हैं तापवान कम होता जाता है एक समय ऐसा आता है जब एट आपवान जीरो हो जाता हुसे कहते हिमां इमांग कहते हैं उस रेकाव मिलाने वाले बिंदो को हिमरेखा कहते हैं ठीक आप कोई समस्य है आप बेतलब हो सकते हैं मैं आपको पूरी संतुष्ट करूँगा क्योंकि मेरा उद्देश्ण हो सकता है काट वीडियो जाको और में उसके बाद यह सेलवस पूरी तरस कंप्लेट फिर अगले भी सेवर लगेंगे वह भी आपको साफ चल दी खतम कर देंगे आप इस सोच भी नहीं पाएंगे कि क्या यह इतनी जल्देली सर्जेट कतम हो जा सकते हैं जी है जरूर हो सकते हैं बस पढ़ाने वाला चाहिए और पढ़ने वाला अभ्यास चाहिए ठीक आप मेरे साथ इतनी महनात करते हैं आप सफल चरूर होंगे ठेक है आगे बढ़ें अब हम आते हैं अब राष्टी पार्क व जी बहान के बात करते हैं तरफ रखिस राज में क्योंकि यह पूछा जाता है प्रशन आपको पता भी होगा वित्तरकनिका ओडिशा में सरी मली बच्ची विहार गोवा मॉस्ट इंपोर्टेंट जीम कार्वेट नैनिता लुत्राखंड सबसे पहला एक बादावगड साड बादावगड कांपे साडोल यंपी मत्रप्रदेश बनेरगाट वंगलूरू करनाठक बोरीवाला मॉंबाई महाराष्ट दुद्वा अराष्टिपार लखीमपोर उत्रपदेश मोस्ट इंपोर्टेंट काजी रंगा अशां गैंडा के लिए खांग्चा जनजेंदा गंग्टोक सिक्किम गिरी गुजरात सेर नामदफा व्लंचर प्रदेश मोस्ट इंपोर्टेंट गीर नामदफा काजी रंगा दूदवा जिमकारवेट सलीम अली वादावगाड इसा मोस्ट इंपोर्टेंट डाची गम मोस्ट इंपोर्टेंट कस्तोरी मेर्ग काना किष्ली मद्ध प्रदेश कैबूल लामजाओ मडिपूर तेरता हुआ कैबूल लामजाओ मडिपूर रडथंबाओर राजस्थान अचाच्चन अचान कमार चत्तिसगर मोस्ट इपादेश चंदरवबा चंदावली उत्तरपदेश प्रमुक एशियाई शेर घानापच्ची बरतपूर राजस्थान मोस्ट इंपोर्टेंट गौतम बुद्ध गया विहार पेरियार केरल नदी विवातिये पेरियार की सरिस्कालोवा राजस्थान मोस्ट इंपोर्टेंट सरिस्कर और घाना मोस्ट इंपोर्टेंट सिमली पाल ओडिशा मोस्ट इन्पोर्टेंट भगवान मावीर गोवा वितरकनिका ओडिशा पसु कछुगा मोस्ट इन्पोर्टेंट डाक्टर सलीम अली बच्ची व्यार गोवा ठीक कोई दिक्कत कोई समस्या आगे बड़े बात का सबसे बड़ा राष्टी उद्यान हिमिशाई जो ले में इस्तित है बात का सबसे बड़ा राष्टी उद्यान उद्यान दियान दिजेगा राष्टी उद्यान की बात करा हिमिशाई ले में है ले कहां पे है ले लद्दा कस्मीर बात का सबसे छोटा राष्टी उद् सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्ण बाद का प्रतम राष्ट्य उद्यान जिमकारवेड और्तमान मुत्राखें नेनी ताल में अस्थापनावर सोनई सो पैथीस पहले इसका नाम हेली राष्ट्य उद्यान कैबुल लाम जाओ विसुका एक मात तरता हुआ के लिए पूछ लीजेगा हम आपका जिवाब दे लेंगे तब आगे बढ़ेंगे वर्णाम आगे नहीं बढ़ पाएंगे प्रदेश में ठाइगर का दिख्था करने से लाम सराना जाता है यॉट्ट्र पर उट्चारी का पूछा को किस्वएग लाम गैंडाइश भी था तर्सका जाता है थाण्ताय नाव फ़िएग है इस इसाना चेंट एक गुजरात के लायन सेर को सेर स्टेट के नाम से नहीं आता जान दिएगा एक टाइगर स्टेट यम पी लायन स्टेट सेर स्टेट गुजरात लायन सफारी प्रजेक्ट सेर की सुरुवात उनई सो बहत्तर में मोस्ट इनपॉर्टेंट प्रजेक्ट घड़ेयाल के शुरुवात 1975 में की गई थी पूरा याद कर लिजिए यहां से एक प्रश्णा आपको जरूर पूछा जाता है आप देखिए हर एक दो वर्ष के बाद इस्टेट में तो इसकी भरमार लगी पड़ी है ठीक कि राज्यो में अरची छेतर है कहांपे इंडिया में नीलगिरी तमिल्नाढू कर लोकर कर्नाटा कहां पे है नीलगिरी किरनाज्य में हैं तमिल लैंडू करनाटा के रहल ठेक नंदादेवी उत्राखंड नंदादेवी परवतमाला भी आप जानते रहेगा नोक्रेक मेगाल है सुन्दरवन विश्ट का सबसे वड़ा डेल्टा वन इसे कहां पे हैं पश्चे मंगाल मनार की खाड़ी तमिल लैंडू गेट निकोबार अंडवा निकोबार दिसमू मानरा असंद शिमलीपाल ओडिशा द्यांग ज्यांग अवड़ांचल प्रदेश ये द्यांग किसका नदी का नाम है किस नदी का नाम द्यांग है किस नदी को द्यांग नदी काते यूपी टीटी दोजा सत्तर का पुछा कोश्यन यदि आपको लगता कि परेवन क्लासे बहुत बेतर चल नहीं है आप खासकर आपके परिश्चाग दिश्टिकों से अपने शभी शात्यों को जोड़ दीजे जो भी वेतर नहीं जोड़ प कि तीसरे सबसे उची चोटी पंच मणी अंपी अचान कमार करना अमर कंटक यंपी अर्स्थामलाई केरल कचकरन घ्यान भारती गुजरात कचकरन घ्यान वारती जानते लिए गुजरात में है तल्दली छेत्र है कचकरन से कोशन और आता है यह कुछन में पूछे देगा द भारत में प्रिवेश करती है तो दिहां गार से प्रुश करतेों इसका नाम वाजात्रव नंचल प्रदे श में दिहांग नदी और यह ब्रह्म पूत्र जो है जब चाईना में रते तीन अधिपत्र चित्र में तव उसको नाम है सांग पो कचकीर राण जंगली गधा ब्या शेसा चलम पहाडी आंदरप्रदेश शेसा चलम पहाडी आंदरप्रदेश सबसे पहला जयो मंडल आरची छेत्र नीलगिरी सबसे पहला जयो मंडल आरची छेत्र क्या है नीलगिरी सबसे पहला जयो मंडल आरची छेत्र क्या है नीलगिरी नीलगिरी कहां पे है नीलगिरी कह कहां है जयव मन्दल औरस्थी चेत्र भी आ सबसे बड़ा जयव मन्दल औरस्थी च्ड्रविए दी Son Re खाड़ी किस राज्जी में तमिल लाइडू सबसे बड़ा जयमंडर अरची छेत नीलगिरी तमिल लाइडू के रलाओ करनाटक किस राज्जी में है अश्रम भारत में सबसे ज्यादा जयो जनतू बायवर डावर्ची सांद घाटी केरल पाई जाती है ये भी प्रश्ण पूछा जा चुका है सांद घाटी किस राज्जी में है साइलेंट वैली कि कि केरल में मसालो का सार केरल कहते हैं भारत में सबसे ज्यादा बायो डावर्ची किस राज्ज में केरल में है ठीट कोई समस्य नहीं पूछ सकते हैं करें डाटा बोक जिसमें विश्षो की संकत xuं पर रिकार्ड रखा जाता यह इस बुक में प्रिश्ट होते हैं डिश्ट होते हैं कैसीẫ आ होते हैं कि यह पुस्तक आई शी एन प्राकितिक सरच्छण के लिए अंताराश्टी संग द्वारा जारी की जाती है ठीक कि ने रेडि होता है जमील शन्वाल चरी आगे बढ़ते हैं कि फिर आगे हमें मिलता है यह पुस्तक आई शी एन प्राकितिक सरच्छण के अंताराश्टी संगे द्वारा जारी की आती है आई यू शी एन अच्छा एक कॉश्चन और आई यू शी एन का फुल फॉर्म आई यू आई से इंटरनेशनल होगा फिर बता येगा यू से शी एन तेक अच्छारा में बताते हैं यह यहन फार नेशयर अर प्रिश्ट में प्रिश्ट में रखा जाता है भारस सरकार द्वारा परियावरणे उंहंद मंत्राले द्वारा पर्यावण के छित्र में कार के लिए इंद्रा प्रदस्त नी ब्रिच मित्र प्रशकार दिया जाता है इस प्रकार की पुरशकार के शुरुवात 1986 मुन के मृत्त के बाद उनके पुत्र राजु गांदी ने शुरुवात की थी सर्दियों के मौसम में साइबेरियन क्रेन सारस बात में मेहमान बनकर राज्थान के पच्ची बिहार घाना में रुकते हैं ठिक भगवान महावीर वन जियो ब्हारन गुवा में श्तित है यह भोकने वाला हिरन और उन्ने वाली ग्लहरी के लिए प्रशिद्ध है ठेक कोई समस्या नहीं है आगे बड़ाएं प्रजक्त गस्तमे में हाती समन्धित है प्रजेट गस्तमे हाती से समन्धित है अश्रम का प्रशिद्ध एक सिंग्वाला घंडा काजी रंगा पाया जाता है पाया यह जाता है जाता है जाता है जाता है अश्रम का प्रशिद्ध एक सिंग्वाला घंडा काजी रंगा में पाया जाता ठीक कोई समस्या होत आप पूछ लिजे आगे बढ़ें IS कि औरका मुखामब की तिव्रता में है अगर आपको रियक्टर श्क्यल नहीं दिया है तो लगाते यहां पर सिसमोग्राफ ठीट के लिए लिकशी नियार पर भिकल्प न होने वाज है इसको भी इमार लेए है कि है राष्ट्रू ध्यान के पूर में जिम कारवेट अच्छा है है है। हेली राष्ट्यू ध्यान का नया नाम क्या है कि यह राष्ट्यू ध्यान का नया नाम जीम कारवेट किस राज्जी में है अब पढ़ा चुके परियावने वन मंत्रा है मूरा ट्रावाच दॉर्त रावाच धशन में चनेला परस्कार्ण्ट् कुल लांट बसके रच मोरसुकारर्शन में उसके गई थी यह हैं ऑर कमें हमेली तेकला सरकार yhtराओं इसका फुल फार्म कमेंट बॉक से मताईएगा तब इसके बारे मम बताएंगे यह वन जीव सरच्छन के प्रती समर्पित है यह वन जीवन सरच्छन के प्रती समर्पित है भारत में 19.47 प्रिश्चत भूमी पर वन है भारत में 19.47 पर्शेंट चेत्र पर क्या है वन है ठीक वनों के महत्वकारण प्रमुक ग्रीन गोल्ड है ठीक ताइगर इस्टेड मद्प्रदेश को कहते हैं बाग इस्टेड सेर इस्टेड किसे कहते है जान डिवीकी ने खेल की ब्याख्या जीवन में क्रिया सिल्था के आधार पर की है इसके अनुसार जीवन का सार है जान डिवीकी ने खेल की ब्याख्या जीवन के क्रिया सिल्था के आधार पर की है जान डिवीकी ने कहा कि बालक के जीवन का मुख्यकार खेल है जान डिवीकी ने कहा कि बालक के जीवन का मुख्यकार क्या है खेल है सबसे पहले मांट टोरेश्ट पर चड़ने वाला ब्यक्ती सर एंडमन हिलेरी न्यूजिलेंड और सिर्पा तेंजिंग भारत के हैं और भात की पहली मैला जिनोंने एवरेश्ट की सिकर पर चड़ा है उनका नाम बताइए हमने पढ़ाया है परियावन की क्लाश में आपको जुनको जबेही जपान की पहली मैला 1975 में सागर माथा पहुची हिमाले को नेपाल में सागर माथा के नाम से जानना जाता है ठेक यहां तक हमने जो पढ़ा दिया अगर यहां से आपको कोई भी शमस् से पहले पोस सकते हैं अगर आपकी डॉट क्लियर नहीं हो पाती हम तब तक नहीं आगे बढ़ेंगे जब तक आपकी कोई भी डॉट नर क्लियर नहीं होजा है पूरी तरह से बताएं आप सब कोई दिक्कत नहीं आगे बढ़ेंगे फिर आगे आते हैं मैला कि नाम बताएं यह बच्छंद्री पाल है पहली भर्ति मेले जो शिकर प्चड़ी थी वेधी बच्छंद्री पाल 1984 में यह शिकर पर चड़ी थी ठेक दीपिका कुमारी का संपत धनुधारिश है दीपिका शाइना नेवाल का संबंद बैट मिंटल से है मिताली राज का संबंद क्रिकेट से है किसे है क्रिकेट से है पीटी उसा का संबंद एथलेटिक्स से है क्रण महाश्वरी मेलिश्वरी कारृसा कणलर ले एंसी मेरी कॉंग का संबंध एंसी मेरी कॉंग का संबंध जिसे बॉक्सिंग से है जीता पोगं का संबंध कुस्टी से से संबंद कवड़ी से अंजीली भगवान का निशाने भाजी संबंद यह प्रश्र पुच्छु का किष्ण पुनिया का संबंद डिसकस थ्रोश है रितुरानी हाकी से संबंद रखती है दीपा करमाकर जिम्नास्टिक से तालुग रखती है पुच्छु का दीपा करमाकर जिम्नास्टिक से तालुग रखती है जो संच चिनपपा स्वैक्स तालुग रखती है यहाँ तक अगर आपको कोई बताने लायक नहीं सारी से आपको याद करनी है देखके समझनी है फिर अगर कोई डौट हो ता आप उनसे पूसकते हैं क्यों आज मुझे लगता है परेवन की आपके लिए लाकरी वीडियो है फिर एक डौट क्लिरिंग सेशन होगी उसके बाद आपकी क्लासेज इसे खताम फित्र नए सीरे से नेची जमलग पढ़ेंगे यहाँ अगर कोई डौट हो ताम उससे बेचक पूसकते हैं मैं आपके साथ ह क्यों कि आज दो घंडे का पूरा लाइफ क्लासेज है अब लगबग सवा घंडे बीच चुके हैं मैंने सारी कॉंसेप्ट कर दिया यह पूरा नसी आटी बेस है छे साथ आड़ के नसी आटी बेसी किताबे हैं आगे बढ़ें चलिए को लोमी घटाक टेवल टेनी से तालो लोग रखती हैं अब आते हैं अन्य चीजियों को एक साथ पढ़ लेते हैं कुछ प्रेश्ण उत्तर के शाहरे कि लगबग मैंने कॉर्स पूरा कंप्लेट कर दिया रिकाड है कि आपने भी देखा को बहुत सार एजुकेटर होंगे इतने कम समय में मैंने पूरी को कंप्ले सब्सक्राइली स्ब्लाइजेशन का इतिहास चीज सो से लेके सतर सो पचासी सा पूरू था यह एक भारत की या बिश्रुकी नगरी शब्यता थी यहां की जल निकास प्रणाली अद्र रिती थी यहां पर घर होता था घर के पीछे नाली होती थी और भी देखेंगे हम इतना विशिट सोस्ते थे इतना बेत्र सोस्ते थे हडप्पा और मोहन जोदलो इस सब्यता के प्रमुख नगर थे अन्नागार इतना अन्नागर रू अन्नागर दोनुझी यस सब्यता का प्रमुख नगर था लोथार सिंदुगाटी सब्यता का प्रमुख न बंदर गा था दाराम सानी नेडप्पा सब्यता की खोज 1922 कैश में किया था राखल दास बनर जी द्वारा सिंदु गाटी सब्यता के अस्तल मुहन जोदलों की खोज 1922 में की गई थी ठेक कप की गई थी 1922 में की गई थी ब्रिहद अस्नानागार मोहन जोदलों का सरवादिक महत्पूर अस्थल जो मैंने कुछ दर पहले बताया चहुंदडो एक मात्र पुरा तत्व अस्थल जहां से वक्रा काड़े इटे मिली अन्य जग दोन पाते चरन पाते छा केन पात में इटे मिली थी राखी गड़ीर से अन्नागार और अच्छा प्राचीर के साच्छिम मिले काली बंगा मौस्ट इंपोर्टेंट काली बंगा काली बंगा क्या जुत होगे खेल के साच्छिम मिले काली बंगा स्क्याओ जूत होगे खेल के साच्छिम मिले ठीक कोई समस्या कोई समस्य पर आप पूछ लिजे तब हम आगे बढ़ें क्योंकि आज आपका लगवा कतम हो जाएगा फिर इसकी पैगालोगी बचेगी क्राश क्योश्चिन चिक आगे बढ़ते हैं बनावली से अधिक मात्रा में जो मिले बनावली से मिट्टी का बना हल मिला इसका मतलब वहां के लोग हल से परचित थे दौली वारा नगर तीन भाग में बाजित था दुरगा भाग मद्दे भाग निचला भाग दौली वारा से अडपा सब तक एक मात्र खेल का मैदान मिला मॉस्ट इंपॉर्टेंड हलपा सब ता में माप की दस्मलों प्लाली तथा माप तौल की इकाई अब लोगों के अध्यन को एपीग्रफी कहा जाता है वेदो के संख्या चार है वेदों की शंख्या चार है रिगिवेद सबसे प्राचीन वेद माना जाता है इसमें को दस मंडल एक हजार अठाए सुक्त दस हजार पांसो सी रिचाये हैं रिगिवेद में तीसरे मंडल सूर्य देवता को शविता को समर्पित प्रशिद गात्री मंत्र किसी देवता को समर्पित है बताईए शूर्य देवता को किसमें है रिगवंडल में है रिगिवेद में है वेद के संक्या चार है चारो के नाम आपको पता होगा चारों वेदों के नाम को अरे सुर कोई संवर्पीत सुर की उसमें पूजार्चना की गई ना सूर देला कोई रेग वेद में और गयत्रि मंत्र लू vend देल में देला सोंकानले लेक है तथा दस्वा मंदल चात्यु विएम समाज की संकलपना का आदार वेजुरुबेद के दो ब्रहामन गुरत यत्रेक और कोस्तस की अथ्वा संख्यान। यह जुरुबेद पद्द्द सपारण नियंग दोनुमें है। मैं बैरि को हुद से कि कि इसमें मंत्रों का शंग्र है यह गाने वाला पुरा वेद है ठीक यहां से अगर अभी ता कोई चीज समझ में ना यह पूछ ले ताकि हम अगले पेच पे आसानी से बढ़े सके कोई दिक्कत नहीं कोई समस्या नहीं नहीं क्योंकि यह प्रामरी जुनियर दोनों के लिए मोशन पॉटेंट आगे आते हैं अथर्व वेद इसमें रोग निमाड़क जादू टोना आदि का जिक्र है यह सबसे नवीन वेद है यह सबसे नवीन या नया वेद है मुंडो कुमिसत से भारत का राष्टी आदर सुवाक के शत्यमियों जैते लिया गया है सबसे पुराना पुरान मत से पुरान है सबसे प्राचीन पुरान कौन सा मत से पुरान बहुत धर्म के संस्थापक कौन थे गौतम बुद्ध इनका जर्म लुम्बनी के कपिल वस्तु नेपाल में 536 इसापूर हुआ था इनकी मृत्य चार्सो तिरासी इसापूर कुशिनगर के उत्तर प्रदेश में हुई थी गौतम बुद्ध को गया बिहार में ज्यान की प्राप्ती हुई उनकी मृत्य चार्सो तिरासी सापूर कुशिनगर उत्तर प्रदेश में हुई थी जन्व लुंबनी कपिलवस्तु नेपाल मृत्य कुशिनगर उत्तर प्रदेश ग्यान प्राप्ती बिहार गौतम बुद्ध को बिहार में ज्यान की प्राप्त हुई बौत धर्म के त्री रत्न बुद्ध धम और शंग मौशन पॉर्टेंट बौत धर्म के तीन रत्न जैन धर्म को वास्त्विक संस्तापक महाबीर कुमादिक इसको पर के पहले गौतम बुद का इतना आप समझ लीजिएगा यहां से कर कोई कोई कोश्ची से ज़्यादा कोश्चन नहीं पुछा जाता बहुत धर्म के त्री रतन बुद धर्म और संग दुख दूर करने आठ मा बहुत धर्म को बुद धर्म को गया बिहार में ज्यान के प्राप्ति हुई इनकी मृत्य नगर में हुई महाबीर को माना जाता है इनका जन्म 540 इसापूर में वैशाली बिहार में हुआ था इनकी जैन धर्म के 24 दिन धंकर थे जैन धर्म के पहले दिन धंकर रिशब्देयो थे जैन धर्म में पांच महाब्रतों का उलेग किया गया है ठीक कोई समस्चा इस पेस्ट से कोई समस्चा अब बताईएगा मेरा कोशन आपको याद होगा गौतम बुद के माता और पिता का नाम क्या था जवाब आना शुरू हो गया है लेकिन आप लोगी बताईए कमेंट बॉक्स में जैन धर्म के दो संब्रता में बिग्या दीगंबर शेतंबर विसे ठीक यह हो गया आपका इतिहास से जुड़े सबसे प्रमुक बिंदु जो मैंने आज आज आपको बता दिए आग आपको किसी प्रकार की कोई भी समस्या ना होने पाए ठीक है अगे बढ़ें अब हाँ चले है विस्व के महादीब घर्ते करम में इस प्रकार है एशिया विस्व का सबसे महा बढ़ा दीब एशिया अफरिका उत्तर अमेरिका धच्छल अमेरिका अंटार्केट का ये युर बिस्व के मानotta घर्ते कर में सबसे बढ़ा प्र्सांट पर हिंद महासागर फिर अकटिक महसागर टर्ड Law घ्र्ला अप्रेण जो भला ये पढ़लेए इसके बारे में थीक कालाहारी अफ्रीका महादुप गोबी एशिया में गोबी मरुस्तल कहां पर है मंगोलिया जहां पर दो कुबलबले ओट पाए जाते हैं आगे बनें कोई समस्या कोई दिक्कत छत्रफल computer science film आदा पर विस्तुके देश सवैंक तराजय अमेरिका अमेरिका मैं उसका तोफ़का झालव ड Васर्फल कोपे पार हो पानारों चीं चॉस्तिए वारफ e जनसंक्या क्यादार पर घरते क्रम में चीन भारत स्वंगतराज अमेरिका इंडोनीसिया और ब्राजील विसकत से बढ़ा देश जनसंक्या में चीन भारत थी स्वंगतराज अमेरिका इंडोनीसिया ब्राजील कोई समस्या ठीक आगे बढ़ रहे हैं दीखे सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लग भग आप खतम होने वाला है आज अगर आप लोग पढ़ लेंगे कॉंसर्ट पूरा क्लियर हो जाएगा विश्ट के विश्ट जनसंक्या का दार पसाथ चोटा देश वेटिकन सिटी सबसे बड़ा र अफ्रिका महाँ दोई विश्ट की दूसरी सबसे लंबी नदी अमेजान दो बाते यहां दो प्रश्ण विश्ट की सबसे लंबी नदी नेल नदी विश्ट में सबसे ज्यादा धारिता वाली नदी अमेजान विश्ट की सबसे चोड़ी नदी और सबसे लंबी चोड़ी ओ दिखे आलव अप्रिका में इस इस इ ahí मकई और त्रीम आगो को चीन का शोख कहते हैं अब कibl conoc crypto ऐस में दिया चीन के सबसे वड़ी नो, अबूदावी तराज अमैद अब अरभ अमिराद की राष्थानी है यहां की प्रमकवनास्पती खजूर के पेड़े है क्योंकि आपके लिए शुरच्चित रहेगा एक बार दो बार इसको तयार कर लेंगे पूरी तरह से याद हो जाएगा अगर आपने पेपर पीछे दिया होगा तो आपको पता होगा प्रश्ण किस तरह से पुछे जाते हैं क्या मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो परिच्छा में पूछे जाते हैं या नहीं पुछे जाते हैं आगे बने कोई कोश्चन क्राश्च कोश्चन कोई समस्ट्रा आगे अब उधावी में यहां पर पानी सस्टा पेट्रोल अबुदावी की भाषा क्या है अर्वी और मुद्रा दिरहम है अनदी की कोश्च की थी ठाचिन समराजय महिला यूद्धाओं को अमे जो उन्स का जाधा था जैसे दिखते थे इस तरह इस नदी का नाम अमेजन पड़ा मौश इंपोर्टेंट अमेजन ने दी कहां पर है विस्ट की दूसरी सबसे लंबी ने दिए अमेजन चोड़ाई की मामले में पहली भाईता अब आते हैं और अगले टापिक पर इसम मिला मिला कि आपको है ताकि तीक उबन नहों एक भी से खतम भी अगले पसे इससे मोट्स बनाने कि चत्राई थी वह मैंने पूरी तरह से चत्राई दिखाई है ताकि आपका धेतरिन तरीके तुछ तैयार हो जाया विकि जानते हैं आ कि अर्श even जार्व चौड़ हों जालदियवास20 अि सल्ट परित्विंबर्च संक करने में जाल्थ इस तरह चर्ण ट्क उल्छे गलती आपकंने में यह सब्स्ताईbaum ढम इ। आपरेयल करूँजेबlass. तुछ, свील आपरेयल थेख लीजेज हां, ठेक बाइस अपरेयल विश्व्व टी बी देवस 24 अपरेयल, स्वरिमिक दिवस एक मैं, विश्व पर्यावन पाच्नलू देखे, बार्ष यल दिवस- बाइस अपरेयल- persever。 12 में जहभी फिथा इए तीनो दिवर सिंपॉर्टनन थीन हैं विश्फ-भाइस तीन विश्फ परयावन दिवस पाका जुन को और आटून को हमारा ब粟े उसमाहसागर दिवस एक ग्यार में कोईसा दिन है विश्फ महासागर दिवस 8 जून हेक की ग्यारा में क्या है अध्योगी दिवस टेक्नलोजी डे विश्व रक्तदान दिवस 15 जून विश्व जनसंक्या दिवस 11 जुलाई 21 जून योगा दिवस विश्व योगा दिवस 26 अगस्त को सांती दिवस मना जाता है युरस्विमा उप्रमालों अमला अमेरिका द्वारा जापान पर विश्व युवा दिवस 12 अगस्त भारत में 12 जन्वरी विवेकानन के जन दिवस पर सब्सक्राइब दिवस 27 सितंबर को मना जाता है ठीक विश्व परेटक दिवस 27 सितंबर को मना जाता है लगबग मेरी सबसे एव्यस का अंतिम लेक्षर मेरा है और आपका कॉर्स कॉम्प्लीट है आज प्रितर्स कॉम्प्लीट हो जाएगा इसको पढ़ने के बाद आप 28 क्वेस्टन जरूर साही कर लेंगे अगर आपने पुरी नोट्स पढ़ी होगी और एक दो पेपर शॉल्प की होंगे अंतराष्टी अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर गांधी जहनती सास्त्री जहनती सिच्छक दिवस 5 अक्टूबर 29 अगस्त कौन सा दिवस मना जाता है बता दिवस एक दिसंबर 2 दिसंबर कंप्रीटर संगलत दिवस दिसंबर विकलांग दिवस दिवस दिसंबर मनवा दिकार दिवस बारती रुपए में 17 वासाय होती है एक रुपए एक नोट बित मंदाले जारी करता बाकि सभी नोट बारती रिजर वैंग जारी करता ये भी पूछा कोश्चन ठीक तो इस प्रकार हमारे सारे टॉपिक में महत्पुड कंप्लेट हो गया है अब यहां से गर कोई आपको क्रा पूछे कोटल देखे तरह पुस्तक है तरव लेका कोटल कोटल के दो अन्य नाम बताई ये कोटल के अध्यार्शात के दो अन्य नाम बताई ये अब कि वारंड पिच्छ पंचतन्त्र कालिदास अभिज्ञान साकुनतलं मेग दूतं कल्लड राज तरंगडी वेदिव्यास महावारत कल्लड की क्या है राज तरंगडी ठीक वेदिव्यास महावारत महावारत का पुराना नाम क्या हो आवाज नहीं आ रहे कि आप लोग रिप्लाई नहीं कर रहे हैं आगे बड़े कोई समस्या आता है कोई भी समस्या हो बेहिच्चक आप पूछेंगे आपका जवाब देंगे और आपको संतुष्ट करेंगे पूरी तरह से हेराउद्देश आपका भेतर परड़ाम लाना है वाल मिकी रामा आयर बार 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 अरुष चरित मोश्ट इपॉर्टेंट बार बार शाचे द्याद गिए प्रस्ट काफी उल्जा देता है यह चरित की भी तीन रचनाएं हैं इसने लोग कंफ्योज जाते हैं कौन सी रचन अमर शिंग अमरकोष फ्रदोसी शाह नामा अबुल फजल आयने अकबरी अकबर नामा अईने अकबर अबुल फजल गुल बदन मायु नामा अलबरुनी किताबुल हिंदे किताबुल हक। रविद्नाटागोर गितांजली जिसमें से जन गणमन अधिनायक भारत का राश्ट्री गान लिया गया है प्रेमचंद गोदान गवन कन भूमी सेवा सदन मौस्ट इंपोर्टेंट आरके नारायर मागुडी डेच नेहरूर डिस्कवरी आफ इंडिया महत्मा गांधी माई ए अरामसे अरस्तु पॉल्टेक्स दाते डिवाइन कमेडी अब पताई यहांत अगर आपको सोन आगे ठीक है वर्ना आगे बढ़े हम कोई दिक्कत कोई समस्या कोई प्रॉब्लम कोई परशानी कुछ भी नहीं आगे बढ़े है हाँ हाँ होमर ओडिसी प्लेटो रिपबलेक्ट चार्स डार्वीन और जन आप स्पीसीज और जन आप स्पीसीज सक्स्पीयर एज यू लाइक इट रोमियो जुलियंट जार्ज बरनाट शार्म्स एंड़ मैन फिर इधर व्यक्ति खोज और अविश्कार ठेक कोलंबस उत्रे अमेरिका खोज चोदो सो बांगे वास्कोडिगामा ये रोब भात्ता की समुद्रे आत्रा खोज चोदो सो ठांगे मोस्ट इंपोर्टेंड कोलंबस निकला था भारती खोज में निकल गया उत्रे अमेरिका खोज कर दिया जिसने बाद वास्कोडिगामा भारत की समुद्रे मारी खोज के काली कटके बंदर गावे पोच्छे थे के मैक मिलान साइकल चाल सेवेश कंप्योटर काल वेंज पेट्रोल कार लेविश वाटर में फौंटेन पेन थामा सलवाइटिशन ग्रामोफोन जम्सवाट स्टीम इंजन ग्रामोफोन वास्कोडिगामा चाल सेवेश कंप्योटर काल सेवेंज पेट्रोल लेविश वाटर म फॉंटेन पेंट थामस अलवाइडशन ग्रामोफोन जम्सवान स्टील इंजन ग्राहमवेंट टेलीफोन जल बयार्ट टेलीवीजन जानगुटनवार्ट ब्रेंटिंग प्रेश हरिस्तन ऊलिटिंग रिफिजरेटर ग्राहमप मेतर लोई पासक्र पास्ट След Smith सब्सक्राइब पाशिक जए साल्क पोलियो वैक्सीन रुनाल रास मलेरिया पर जीवी एड़ड़ जेचक एड़ड़ जेचक रावर्च कोच टीवी जिवाड़ो राइड व्रदर्स ओरिवल विल सिल्वर भवाईजाज लुई ब्रेल लिपी हो गया सारे इंपोर्टेंट अभिश्कार सारे इंपोर्टेंट पुस्तके उनके लेखाग खतम आगे बढ़ें यहां तक कोई दिख्कत कोई समस्य आप पुछ सकते हैं फिर हम आगे बढ़ें कोई समस्या नहीं कोई दिख्कत नहीं चले दम की सुरुवात अशोक ने की थी दम की सुरुवात किस ने की थी अशोक ने की थी शोमनात मंदिर राजस्थान में है आगरा सरकस्त अपना सिकंदर लोदी ने की थी याद रखेगा आगरा सरकस्य ने की थी सिकंदर लोदी सुमनात मंदिर राजस्थान स्वारी स्वारी सोमनात मंदिर गुजरात पर तो है यह को सीटड के लिए प्रापर विवे नहीं है यह आपके लिए यूपी टीटी सी टीटी सूपर टीटी इसके साथ अन्य भरती परिच्छा में जहां भी परियावरण जीएस का जिक्र होगा वहाँ सभी प्रशन किया तब मुझे बात ज्यांत हुई कि वह क्यों पर्यावन क्या कि पर्यावन ही नहीं पूस्ते अपने देखाऊगा विवादी प्रश्ण था रेका सर्मा का यूपीट्रीटी 2018 में मैं लायो कध्याच तो इस तरह से जो प्रश्णों ने पूछा है उस हिसाब से इस हिसाब से मैंने पूरी कोर्स को इस हिसाब से बनाया है ताकि आप एक ही बार पैसा इंवस्ट करके आप सरी सिज़े ले इसलिए मेरे नोट्स वीडियो लेक्ट्र सब कुछ आपको प्लब दो जाएंगे बस यूपीट्रीट जितना मैं पढ़ाया है इतना पढ़के किसी पी यल का यूपीट्ट पेपर दीजे अगर वीट से ज्यादा पश्राही करेंगा वीज से ज्यादा है मेरी गैरंटि है लेगिन आपको दयार करनी होगी मैनत करनी होगी बीन मैनना कुछ होने वाला नहीं है और मैं जब भी पढ़ायां अगर पढ़ाते हुआ आपने और उसमें आपने समाजे भी ग्यानत दन करेंगे तो यह मेरी नोट्स आपके लिए राम बाण के काम करेंगे वही तरह से क्योंकि मैं खुद सी टे्ट अपर परामरी परामरी दोनों क्वालिफाई टेट क्वालिफाई हूँ फर्स अचयाँब और वह भी कि आप को कुई बात नहीं को नहीं जानते होंगे तो कि मैं आपका समय बाद नहीं करना चाहता मैं ज्यादा बात बस मेरा उद्देश यह है कि आप पढ़ें और बहतर अंक से परिछा उत्रण करें बस मेरा एक टार्गेट है और मुझे पता आप आशा करेंगे जी अनिकेडमी भी फॉलो कर सकते हैं अनिकेडमी के लिए आप रफ्योड कोट इल्लैनी बिद्रगेश समय जूड़के महाँ प्रापर आपको दो सब्सक्राइब आएंगे मेरे मैथमेटिक्स और यह यह कुछ दूर रिव्लेक्शन है ठे सब्सक्राइब किस ने किती गुरु गोबिन सिंग ने किया था ठेक आगे बढ़ते हैं अब आते हैं दाग विवस्ता के सुरुवात करने वाला सासक सेर्शा सूरी था याद रखेगा दाग विवस्ता सैनको को नगद वेतन देनी गिर पणाली घोड़े को दागने की पर था सेर्शा सूरी ने किया था सेजसोनी ने एक साड़क बनवाय था साड़क का नाम हमें बताएगा हमने अपने इस मोर्स में आपको बताया है और पढ़ाया भी है उम्मीद करते हैं हमें जरूर बताएंगे तो यह आप हमारे उमीद पर ख़रा उतरेंगे शमात कवमूदी नमक समाचारपत्र के प्रकासक राजा राम मोहन राय थे गांट्रेक रोड सही है गांदी जी को राश्पिता सुभाचन बोश ने कहा था मोश्ण पॉर्टेंड अरेवियर रेकिस्तान इसीया महादूइप में आता है स्रिलंका की मुद्रा रूपया है प प्रतिवर्स 11 जुलाई को बिश्व जन संक्या दीवस मनाया जाता है डाक्टर जाकीर हुसाइन मुख्यन आदेश के समय भारत के राश्पती के पद पर आसीन थे जाकीर हुसाइन मुटे कागट पर उपर बिंद बने होते हैं च्छ बिंदों पर आधारी होते हैं है तो यह अमारा टॉपिक जो हम ने आपको पुरी तरह से खतम कर दिया क्या क्या पढ़ना क्योंकि इसके बाद परयावरान सिच्छन की सुरुवात हो जाती है ठीक इसे बाद अब बाकि बाद में पढ़ेंगे लेकिन आज आज हम यह देख लेते ठीक है तो जल्दी दी में क्यों देख लेते हैं पर्यावराण प्राकतिक समाजी को सांस की तत्थों से मिलकर बना हुआ है यहां पर यह पूरा दिया हुआ है इसमें सभी हम पॉइंट ऐसे हैं जो परिच्छा में पूछे गया है ताकि आप कम समय में ज्यादा वहतर तेहरी कर सके अगे बढ़ते हैं परिचत को हम सरचण की जानकारी देखिए यह पूरा पूरा यह पूरा पूरा यह पूछे आपके पास पेपर होगा था प्रिवेश्र का देख सकते हैं यह भी देख लिए यह भी मैंने आपको जितना बेत्या है यह भी सेलवस में है यह पूछ चुका है आपको याद होगा अगर प्रमण विदी से दो तीन साल लगातार पूछा है प्रेटा ने प्रेवन कराते हैं कि दिखाते चलना हूं कि अगर नहीं हो पाया क्लासी निर्यागी नहीं रहा पाया इसकी स्क्राट लेकी यूज कर सकते हैं मेरा उद्देश है आपको हर हल में शफल करता है यह देखिए यह प्रगात्तम विदी माधदर्श्र का ध्यापा को ता यह सारे चीजी ह है दल से चलन भात में नमाचार के रूपर शुकार किया गया यह काफी पूछा गया है समाजिक अध्यन में सबसे सजी प्रवासा इस चलन भी खेल भी दिये और इस प्रेश पर आते हैं देखिए यह पूछा कोशन है ग्या निकाहिए कि प्रटबादक दीवी जान है यह प महत्तपोन है जो आपके परच्छा के दिश्टपोन में जिनकी महत्तवा कुतनी कम हो थेक यह विकरी कुलम सब्दकाताथ पर है मैं दावल काम अधान की सारे पूछे हैं कि नाटक देशन में सरभे समागी दोनों समागरी होती है दल से चंद सरबतम प्रयोग अमेरिका में सब्सक्राइब करते हैं जो आपके लिए जाता महत्तपोन है यह थोड़ा अच्छा लगता है और हम तो पूरी-पूरी मदद करने के लिए भी तयार है कि आप अपना भैतर करे जिन्दी का बेस्ट दे ताकि सबता जख्मार के आपके शामने है और आएगी सब्सक्राइब करते हैं कि मैं आपके इसलिए क्या रहा हो ताकि आपका अगर पूरा पूरा रखना चाहिए बिसेवस्तु की भासा सिचार्टों की बोल चाल की वासा कैसी होनी चाहिए यह भी पूरा हमने दे दिया है ठीक पूरा देकर यह सारा जितने टॉपिकर आप पूरा रहे होंगे तो यह आपके प्रीषा के लिए अपी रखने कि यह पूचा है यह दो इसमें दो प्रिशन दोनों सीटेट हैं पूचा है जैसा कि हमने उपर वरण कर रखा है कि NCF 2005 कच्छा तीन से पांस तक परयावानों को अध्यान पड़ा देखिए यह पूच्छा विश्वश्व तो कैसी निचे यह भी हो गया विद्यादी खोच के लिए प्रयाप से समय देती है विश्व जात्र विकास की हो गया तो पता सबसे बड़ी वात क्या है तोड़ तोड़ करें यह नहीं पूरी कहानी आपको सुना नहीं है क्यों अधन टूटर टॉपिक आपसे भात कर नहीं आपको समझानी बास बात खताम चारा में कहानी रच्चना ही नहीं है ठीक है फिर आवर आगे आते हैं आज जो लेशन चुटा तो आज मैंने जश्ट कवर किया है यह चुटा वो लेशन था इसको पढ़ने बाद यह बात आपको लग जाएंगी सर जितना आपने पढ़ाया तो वहीं सारे पर नहीं पूछ लाएं यह देखें यहां पर देखें निगवन बीदी आग्मन बीदी कैसे क्या क्या है यह सबसे प्रमक उनकी उजनाय दिएं देखें प्रजेक्ट प्रियोजन विलियम हेन्रिक हिल पैट्रेक सोच चपत विदी विकास यह देखें सारा सारा इटम इताय पागम परवर्तन मारिशन विनिवीट का विदी योजना मैं मैंध भी पढ़ाता हूं और आनिक एडमी प्यारो इलारिनिंग बिरिद्गर दोनुच चपता मैं पढ़ाता हूं मैं पढ़ावी चुका हूं कोर्सेज मेरी खता मुझेक्ट विनिटी का विदी योजना काल्टन वासवर्ण डेक्रो लीजी विदी डेकॉली विदी लुई ब्रेल विदी लुई ब्रेल साखी एभी क्रिया मनुसंदान देख रहें सारा क्वेश्चन कभी प्रश्णोतरी विदी सुकरात आप किसी भी येर का प्रपर उठागे देख लीजेगा अगर मेरे नोस जानबारन सावी तो फिर आप एक दुर्गे सर अपने क्या कहा था मैं आपको यह दिखा रहा हूं कि नोस कैसे हैं आप देखनी चीए बेसिक सिच्चा मात्मा गांदिय करें इस सारा प्रश्णावली विदी के प्रश्णोत्तर प्रश्णावली विदी दुनों अलग कि यहां पर देखिए क्या हर एक बालक के बारे में पूरी तरह से ब्याक्ष्णावल भी दिया गया ताकि आपको समस्या ना होने पाए जिसे जो पने पीछो पड़ लिया पता नहीं आगे क्या है क्या नहीं है इसके विसे में बिशलेशनल रूप से हल दिया गया है फिर यहां पर भी दिया है फिर आते है अस्माणी तरह कुछ याद करने योगी बिंदू है जो आपको याद करने है ठीक इसमें कारवण चाकर सूर कैसे होता है देख रहे हैं यहां पर देखिए पासिकी तंद के बारे में दिया है रेड़ो धर्मती पतार्थ क्या है इस पीड की तरह से संतुलित है संतुलित नोट्स को मैंने बनाया है पर देख रहे हैं यहां पर पर दूसको कम करने के लिए यह देखिए यहां पर हो गया और यह पासिक बंद के बारे में पूरा पढ़ाया गया है यह वंजी और बिहारण के बारे में सुर्च साथ दिनीय मीरी मैं पढ़ाया था बाग परिजन भी मैंने पढ़ा दिया है मैं तो काफी चीज़ मैंने पढ़ा भी दी उसको फिर रेंज सेड़ो एरिया में चलने वाली हमाई वर्ष्नादिगीन होती है इसके बताएं कैसे होती है प्रकास्त तरंगे की महपन निकाहिए इंगे स्टॉण होती यह सारे कोश्चन आपके ठीक है ठीक है यह भी चार्ज है चिप कोण दौन का संबंद वन सर अच्छन से इसके फ्रेंट ता कौन है यह भी मैंने पढ़ा भी दिया है ठीक है यह इंपॉर्टेंट असमेंड़ी दिन वे फिर हां आते हैं संसार सबसे बड़ा लोश का मैदा है ठीक हां तो फ्री लर्निम पर क्यों मेरा संसाग सबसे बड़ा लोश का मैदान चिन देश मवस्तित है वात्व सजन क्रिया पोटेश्यम देखिए आपके लिए महात्व पून है यह पूरा दिख लीजेगा मनुष्ण में पाराइक होने वाला मिनी माटा रोग प्राया यह भी पूछा कोशन है अगर आपने पिछली बार सुपर टेट शीटर दिया होगा आपको याद होगा यह कोशन पूछा है यह देखिए करी कॉलम कहते हैं यह सारा चीजे तो देख रहे हैं यह आपके लिए ज्यादा महत्व पूर्ण है इसको पूरा तयार कर लेंगे आ पूरे जो मैंने नोट्स बनाया पूरा एकदम संत्रिक नोट्स बनाया है मतलब ऐसा नोट्स है जो कम पेजेज में आपको ज्यादे मैट्रोफ लब कराता है आप पढ़ेंगे तो तयार भी होगा इसी बात नहीं है जागे आते हैं कोई भी प्राणे भिलुक तो माने जात है सबसे बड़ी आधरभू में गुजरात राजी में है कि दियो गोंग कमद्री गायों कहा जाता है ठेक कोई समस्या यहां पर है कि युकिलिप्टर भिच की पास्ति की आतंगबादी कहा जाता है यह मैंने बताया भी तो समय बताया था बात में 103 राष्टी उद्यान है य मना जाता है मुंटाना डाइकोस कबिस्तान कहा जाता है सदा भार विच्छ लोका ठेक है यह पूरा कहेगा यह भी मैंने पढ़ाया है ताकि आपको सौल पर समय समस्या एक्टम से ना होने पाए ठेक आगे बढ़ते हैं तो आगे आमने चिपको अंधन बाव गुड़ा दे क्लिक देखें यह क्या अर्सेनी के बारे में है कि जिक्ट्रोफा पैगा मिया सुरुज मुखी खेती लिकी जाती है ठीक प्रकार हम नहीं की सबस्क्राइब तरह के प्रकार हो गया अगर कोई शमस्या होती है आप हम बताएं तो हम आपके पूरी तरह से प्रयाश करेंगे कि आपको कोई समस्या दुबारा शेख नों सब्रते मेरे नोट्स पूरा देंड हो गया और मैं अपको समधा दिया और इस तरह के यही मेरे नोट्स है जो आरके सामने दिखें हैं इसकी मैंने पर ही व्यक्षा कर दिया है थोड़ा सा व्यक्षा वह बच्छा होगा मझे लगता मैं एक दिन की कलासे यहूँगा दो घंडे की तो पूरा संपूर्ण मैं कम्प्लेट कर दूंगा अगले दिन पड़ेंगे इस प्रकार आपके मैं सारी समस्याओं को साल्ब आसानी से कर पाऊंगा कोई क्रास कोश्चन कोई प्राश्न ने पूशना है बहुत बहुत धन्यवादा सभिक आप सब लगाता है इतना दिर तर जुड़े रहें हमसे पढ़ते रहें बड़ी बादी होती इतना लंबा वीडियोस देखना ठीक तो सबसे ज़्यादा बड़ी बात है यह तो बस आप म लगातार आपके लिए मेनत करते हो और आप भी करते हैं तो सरीका जी आपका मोश्टल कम है मैतमेटिस के सभी की नोट्स हमारे पास उपलब दें आपके पास आपको पता ही होगा जगर आप मुझे जानते होंगे तो बस यह है आप लोग जुड़े और अन्य लोगों को भ लगार जो